नमस्कार साथियों, मैं आचार्य Avdhesh स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में Jyotishtalk with Avdhesh में। दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज हम अभी चला रहे हैं जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं कि राहु आपके कौन से भाव में क्या फल देता है। इससे पहले मैं प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ भाव के बारे में विश्लेषण दे चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा तो मेरे चैनल पर जाइए, उनको एक बार चेक कर लीजिए। आज की जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आज हम डिस्कस करेंगे कि राहु आपके पांचवें भाव में और ketu ग्यारहवें भाव में अगर है, मैं दोनों का बात एक साथ बता के चलूंगा। राहु पांचवें भाव में, ketu ग्यारहवें भाव में है तो आपकी कुंडली में क्या-क्या चीजें होंगी जो आपको समझनी और कौन-कौन सी चीजें आपको संबंधित रहेंगी और किस-किस चीज की आप क्या-क्या बारे में विश्लेषण निकाल पाएंगे कि आपकी कुंडली क्या कहती है पांचवें भाव के राहु से और ग्यारहवें भाव के ketu से। तो इस पूरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। और उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, इससे हमें आपका प्रेम मिलता है और हमें एक छोटा सा मोटिवेशन मिलता है। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को जल्दी से। देखिए, पांचवें भाव की अगर हम बात करें तो पांचवें भाव के बारे में पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि पांचवा भाव आपकी कुंडली में होता कहाँ है। तो अगर कुंडली यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे तो ये वाला हाउस जो जाएगा ये 5th house होता है और इसके जस्ट सामने वाला हाउस यहाँ पर जो सातवें अंक से दिखाई देगा, सातवें, सातवीं राशि में दिखाई देगा यहाँ से, वो होता है 11। तो अगर आपके पांचवें भाव में यहाँ पे राहु है और यहाँ पे ketu है तो ये कुंडली आपकी बनती है। और इस कुंडली में इंपॉर्टेंट बात किस तरह से चेक करेंगे इस वीडियो से आपको समझ, देखिए किस तरह से। सबसे पहले इस पांचवें भाव को आप समझिए, पांचवा भाव कैसे कैसे रिप्रेजेंट करता है, क्या क्या चीजों को आपको शो करेगा। पांचवें भाव का स्वामी होता है सूर्य। इस पे राशि भी पांचवी में रखती है। राशि अगर कोई भी बैठी उससे फर्क नहीं पड़ता है वैसे नॉर्मली, लेकिन अगर नॉर्मल वे में काउंट करते हैं तो प्रथम भाव को प्रथम अंक से काउंट करेंगे तो पांचवी जो राशि बैठेगी वो पांचवें भाव में जाके बैठेगी, इसलिए पांचवें भाव का जो स्वामी जाएगा वो जाएगा सूर्य। अब इस पे कौन राशि है, किसकी नजर है, ये सब चीजें भी कुंडली में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। पर इसका फिलहाल नॉर्मली आप एक वेट, नॉर्मल बात समझिएगा, इसका स्वामी कौन है? सूर्य। कारक ग्रह कौन है इसके? बृहस्पति। बृहस्पति देव की वजह से नेचुरल सी बात है, जब बृहस्पति देव इसके कारक ग्रह हैं तो इसमें ज्ञान की प्रभुत्वता हो जाती है। आप कितने ज्ञानी होंगे, आप कितनी एजुकेशन लेंगे, आपकी लोग कितनी सुनेंगे, कितना आप दूसरों को ज्ञान देंगे, ये सब पांचवा भाव रिप्रेजेंट। ठीक, इसका वैदिक नाम पुत्र भाव है। पुत्र भाव इसलिए क्योंकि बृहस्पति है। अब बृहस्पति कारक है तो बृहस्पति पुत्र संतान कारक होता है। जब बृहस्पति संतान कारक होता है तो इसका जो वैदिक नाम जाएगा इस भाव का वो पुत्र भाव जाता है। ये पांचवा भाव क्या क्या चीज दिखाता है, आपकी संतान कैसी होगी। पांचवा भाव बृहस्पति की वजह से, सूर्य की वजह से पुत्र संतान कैसी होगी ये भी दिखाता है, कितनी होंगी ये भी दिखाता है, आपको कितनी शिक्षा मिलेगी।
शिक्षित कितने होंगे, प्राइमरी एजुकेशन कैसी रहेगी, माता पिता का प्रेम आपको कैसा मिलेगा, आपके सगे संबंधियों का आपको प्रेम कैसा मिलेगा, ये सब आपको पांचवा भाव दिखाएगा। आप में क्रिएटिविटी कितनी है, रचनात्मकता कितनी है, आप किन चीज़ों को कितने क्रिएटिव तरीके से समझ पाते हैं, ये भी आपको पांचवा भाव दिखाएगा। ये दिखाता है पांचवा भाव कि आप में रोमांस कितना है, आप दूसरों के प्रति कितने इमोशनल हैं, आप कितने रोमांचित रहते हैं, आप कितने रोमांस में रहते हैं, ये सब भी पांचवा भाव दिखाएगा। क्योंकि संतान भाव है इसलिए गर्भ धारण को भी पांचवा भाव दिखाएगा। आपको मनोरंजन कितना मिलना है लाइफ में, आप कितना गेम खेलोगे, कौन सा खेल खेलोगे, खेल में तुम कहाँ तक पहुंच पाओगे, ये सब भी पांचवा भाव दिखाता है। तो पांचवा भाव आपकी कुंडली में बेहद महत्वपूर्ण होता है। इसमें एक और चीज होती है कि आपने पुण्य कितने करने हैं जीवन में, किस किस को पैसा दान देना है, उस पैसे का आपको दान करने का आपको क्या पुण्य मिलेगा, मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। बहुत सारे लोग होते हैं वो पुण्य करते चले जाते हैं, वो मंदिर मस्जिद में दान करते चले जाते हैं, पर उसका कोई फल नहीं मिलता। ये आपने कौन सा पुण्य करना है और उस पुण्य का आपको फल कितना मिलना है, ये भी पांचवा भाव दिखाता है। आपकी योग्यता के कर्म कैसे हैं, आप में एबिलिटी कैसी जनरेट हो जाएगी, आप किस तरह से काम कर पाएंगे, ये सब पांचवा भाव। और आपके प्रियजनों को पांचवा भाव दिखाता है। तो पांचवा भाव प्रेम दिखाएगा, संतान दिखाएगा, रोमांस दिखाएगा, मनोरंजन, खेल कूद, सब चीजें। अगर इसके शारीरिक अंगों की बात करोगे तो शारीरिक अंग चूंकि पांचवा भाव यहां से होता हुआ लगभग आपके इस एरिया को रिप्रेजेंट करता है, यानी आपका अग्नाशय, आपका पेट, आंतें, रीढ़ की हड्डी और ये पेट के जितने भी भाग होते हैं, इन सबको आपका पांचवा भाव रिप्रेजेंट करता है। अब आते हैं दोस्तों ग्यारहवें भाव पर। ग्यारहवां भाव यानी ये वाला भाव, ग्यारहवां भाव जो होता है ये व्यक्ति का लाभ भाव होता है। इसमें कितना उसे लाभ मिलेगा, उनके कर्मों का लाभ क्या मिलेगा, ये दोनों ध्यान से देखिए। शिक्षा का लाभ क्या मिलेगा, उसे कर्मों का लाभ क्या मिलेगा, उसे पुण्य का लाभ क्या मिलेगा, ये दोनों एक दूसरे को रिलेट कर जाते हैं। तो पांचवा भाव लाभ को रिप्रेजेंट कब करेगा, जब उसका ग्यारहवां भाव आप साथ में देखो। तो पांचवें भाव के साथ साथ ग्यारहवां भाव भी अच्छा ना होना बहुत जरूरी है। अगर शिक्षा का लाभ चाहिए, प्रेम का लाभ चाहिए, रोमांस का लाभ चाहिए और आपको संतान का लाभ चाहिए, तो नेचुरल सी बात है जो पांचवा भाव रिप्रेजेंट करेगा उसका लाभ भी तो होना चाहिए ना। तो 5th house और 11th house दोनों अच्छे होने बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत कम चांस है कि किसी कुंडली में, खैर उसे आगे डिस्कस करेंगे अभी। इसका कारक ग्रह इसका भी बृहस्पति होता है, उसका प्राकृतिक स्वामी सूर्य होता है। अब ये प्राकृतिक स्वामी कैसे होता है, कारक ग्रह कैसे होता है, वो एक टेक्निकल बात है, उसको बाद में देखेंगे। अब इस भाव के जो फल हैं वो क्या कर सकते हैं। आपने पढ़ना तो है, आप शिक्षा तो लेंगे, लेकिन उस शिक्षा का आपको प्रसिद्धि कितनी मिलेगी ये आपको ग्यारहवां भाव दिखाएगा।
आप फल करें, कर्म करेंगे, उन कर्मों का आपको फल कितना मिलेगा, लाभ कितना मिलेगा, ग्यारहवां भाव दिखाएगा। आप कितने अमीर बनेंगे, आपकी विद्वता, आपकी शिक्षा कितने लोगों को समझा पाएगी, कितने लोगों के, कितने बड़े समूह के आप नेता बन पाएंगे, ये पांचवा भाव को दिखाता है कौन जाके, ग्यारहवां भाव। यानी कि पांचवा भाव क्या है, शिक्षा, और ग्यारहवां भाव क्या है, उसका रिजल्ट। देखिए मशहूर कितने हो पाएंगे, ये भी पांचवा भाव से, मतलब आप शिक्षा लेंगे पांचवें भाव से, और मशहूरियत कितने मिलेगी, उसमें आप कितने फेमस हो पाएंगे लाइफ में, तो पांचवें को कौन देख रहा है, ग्यारहवां भाव। तो पांचवें भाव से संबंधित जितनी भी चीजें होंगी, जैसे मैंने आपको बताया कि पांचवें भाव में क्या होता है, प्रेम होता है, आपके रिश्तेदारों से आपको कैसा प्रेम मिलेगा ये होता है, और वही मित्रता से तुम्हें लाभ क्या मिलेगा ये ग्यारहवां भाव दिखाएगा। तो मित्रता कैसी है, उससे लाभ कैसा है। बहुत से लोग होते हैं उनके मित्र बहुत हैं पर काम कोई नहीं करता, कुछ ऐसे होते हैं उनके मित्र इक्के दुक्के होते हैं पर बहुत काम के होते हैं। ये सब पांचवें और ग्यारहवें का कॉम्बिनेशन। एक देखिए क्या क्या चीजें दिखा सकते हैं इसमें, प्रसिद्धि कैसी मिलेगी, मशहूर कितने हो पाएंगे आप, आप सफल बनेंगे, असफल रहेंगे, अमीर बनेंगे, कैसे रहेंगे। बहुत पढ़ लिख के भी बहुत लोग गरीब रह जाते हैं और बहुत कम पढ़े लिखे लोग भी बहुत अमीर बन जाते हैं। ये पांचवें और ग्यारहवें भाव का कॉम्बिनेशन। दूसरा क्या दिखाता है, आप अगर राजनेता बन गए, कितने बड़े समूह के आप राजनेता बनेंगे, कितने बड़े लोगों को प्रभावित कर पाएंगे, आपका सामाजिक ढांचा किस तरह का रहेगा, समाज में लोग आपको किस तरह से फॉलो करेंगे, ये ग्यारहवें भाव को देखना पड़ेगा। आपने पैसा तो बहुत कमाया, लेकिन उस पैसे को खर्च कैसे किया, पैसा जितना कमाया उससे ज़्यादा खर्च किया, उससे कम खर्च किया, कंजूसी में मर गए, ये वित्तीय समझ जो होती है ये भी आपका ग्यारहवां भाव दिखाता है। एक टीम वर्क को ग्यारहवां भाव दिखाता है और आपके बड़े भाई बहनों को और रिश्तेदारों को भी ग्यारहवां भाव दिखाता है। दोस्तों आज की जो कुंडली मैं डिस्कस करने वाला हूं, इसमें पांचवा और ग्यारहवां इन दोनों भावों को जो डिस्कस करेंगे, ये दोनों ही भाव बहुत महत्वपूर्ण। ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। अब समझते हैं क्या क्या हमें देखना है। देखो पांचवें भाव की बात करते हैं फिलहाल। 5th house को अगर आप ध्यान से देखें, क्योंकि मैं सब कुछ लिख के आपके सामने रखता हूँ, तो हेल्प मिल जाती है कि आपको भी समझने में आसानी रहती है। तो बाद में इसको आप देखें, वीडियो को समझ में आ जाए कि मैं बोल क्या रहा हूँ, लिखा हुआ क्या। देखिए 5th house जो होता है उसमें सूर्य बृहस्पति तो दोनों का अगर एक अच्छा योग है तो ये भाव आपको अच्छा ही फल देगा। सूर्य और बृहस्पति, ध्यान रखना, सूर्य और बृहस्पति जब एक साथ आते हैं, क्योंकि पांचवें भाव का स्वामी सूर्य है और उसका कारक ग्रह बृहस्पति, जब एक साथ इनका कॉम्बिनेशन रहता है कहीं ना कहीं तो चंद्रमा को रिप्रेजेंट करता है। सूर्य प्लस बृहस्पति चंद्रमा बन जाता है।
अब बृहस्पति गुरु है, सूर्य में अंगारकता है, सूर्य क्रोधी है, सूर्य एक तेज है और ज्ञान के साथ जब तेज आएगा तो उसमें मधुरता आ जाती है, उसमें शीतलता आ जाती है, चंद्रमा को रिप्रेजेंट। तो अब इसमें क्या ध्यान रखना है, इसको पांचवें भाव का जो कॉम्बिनेशन बन जाएगा वो चंद्रमा से बन जाएगा। और राहु को आप सब जानते हैं, राहु का अपना कोई अस्तित्व नहीं, अपना कोई ग्रह नहीं, वो जिस भाव में बैठेगा उसी के हिसाब से फल देगा। अब ये कौन से घर में आ गया? पांचवें घर। तो जब पांचवें घर में फल आ गया तो ये फल किसके अकॉर्डिंग देगा? चंद्रमा के अकॉर्डिंग। तो अगर 5th house में किसी भी व्यक्ति के 5th house में राहु बैठा है तो वो अपने चंद्रमा को जरूर दे। अगर चंद्रमा अच्छा है तो राहु अच्छा होगा, चंद्रमा बुरा है तो राहु बुरा हो जाएगा। इसलिए जिस कुंडली में 5th house में राहु है उस व्यक्ति का चंद्रमा अच्छा होना बहुत जरूरी है। ये कहा भी जाता है कि अगर राहु अच्छा नहीं तो फिर जी क्या करें, तो नेचुरल सी बात है उस व्यक्ति को चंद्रमा की रेमेडीज बताई जाती हैं। राहु ठीक हो जाता है किससे? चंद्रमा से। सूर्य और बृहस्पति का अच्छा होना भी इसके लिए बहुत जरूरी होता है। और जिसकी कुंडली में सूर्य, बृहस्पति और चंद्रमा तीनों ग्रह अच्छे हैं तो वो यकीनन राहु अच्छा हो। और अगर एक ग्रह भी खराब है तो उससे संबंधित फल बुरे होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो क्या होगा कि अगर ये तीनों ग्रह अच्छे हैं, फिलहाल उसकी बात करते हैं, सूर्य भी अच्छा है, बृहस्पति भी अच्छा है आपका, चंद्रमा भी अच्छा है, तो ये नेचुरल सी बात है ये व्यक्ति बहुत क्रिएटिव होगा, नई नई चीज़ें सोच लेगा, इसमें नई नई चीज़ों को बहुत जल्दी से करने की एक अच्छी हैबिट बन जाएगी। ऐसा व्यक्ति बहुत अनुशासन में रहेगा, समय पे उठेगा, कभी लेट नहीं जाएगा, ना स्कूल लाइफ में कभी लेट होगा, ना कॉलेज लाइफ में लेट होगा, इवन अपनी जॉब में कभी लेट नहीं होगा। तो ये बहुत ही डिसिप्लिन होकर काम करता है। इसकी संतान बहुत अच्छी होगी, जो भी चीज़ें हैं इसकी प्राइमरी एजुकेशन बहुत अच्छी होगी और इसको माता से बहुत प्यार मिलेगा। पर इसमें गड़बड़ आएगी, ध्यान रखना, माता से प्रेम मिलेगा पर माता को ये कभी अच्छा नहीं मानेगा, या इसकी माता के साथ गड़बड़ हो जाती है, या तो माता छोड़ देती है, या माता की डेथ हो जाती है, या माता बीमार हो जाती है, या उसको हेल्थ इश्यूज रहते हैं, या माता और पिता में डाइवोर्स हो जाता है। ये 5th house का राहु माता पे 100% नेगेटिव इफेक्ट डालता है, उनके स्वास्थ्य में, उनके इमोशंस में, उनकी जॉब प्रोफाइल में माता को कष्ट मिलेगा ही मिलेगा। स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, ससुराल पक्ष बहुत अच्छा मिलेगा, आज्ञाकारी संतान मिलेगी, सब कुछ बेहतर रहेगा, बस माता का स्वास्थ्य को इनको ध्यान रखना पड़ेगा। पर अगर बृहस्पति, राहु, चंद्रमा, सूर्य इन ग्रहों को देखें तो अगर सूर्य, बृहस्पति और चंद्रमा खराब हो जाए, या मान लीजिए बृहस्पति खराब हो जाए तो भी राहु खराब हो जाता है, चंद्रमा खराब ही हो गया, नीच राशि में जाके बैठ गया, या चंद्रमा छठे भाव में जाके बैठ गया तो राहु खराब फल देना शुरू करता है। और अगर राहु खराब है तो लक्षण मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा व्यक्ति जिसका राहु खराब होगा, 5th house का व्यक्ति में राहु बैठा हुआ है 5th house में और राहु उसका खराब है, तो आप एक बात देखना, आपकी कुंडली खोल के देखो कि आपकी कुंडली में अगर राहु पांचवें घर में है।
आपको कैसे पता चलेगा राहु खराब है या सही है? तो अपने घर का मुख देखो किधर है। अगर आपके घर का फेस साउथ में है और आपके पांचवें घर में राहु है तो आपका राहु यकीनन खराब है। अगर किसी व्यक्ति का राहु खराब हो देखना है तो पांचवें घर का राहु दक्षिण मुखी हाउस को रिप्रेजेंट करेगा। यहां पर ऐसा व्यक्ति होगा जिसे ज्ञान देने लोग आएंगे, उसे कहेंगे बेटा पढ़ ले, तो पढ़ाने की कोशिश करेंगे और उसकी बुद्धि पे पर्दा पड़ा हुआ है, पढ़ेगा ही नहीं। तो वो व्यक्ति पढ़ना पसंद नहीं करता है, उसका एजुकेशन में मन नहीं लगता है, और मन लग रहा है तो रिजल्ट नहीं आ रहा, रिजल्ट आ रहा है तो वो फेल हो रहा है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है उसके साथ में। ऐसे व्यक्ति का राहु खराब होता है। बृहस्पति चंद्रमा भी अगर खराब हो जाएगा, चंद्रमा के साथ साथ बृहस्पति भी खराब हो जाएगा, तो ऐसे व्यक्ति को संतान होने में बहुत बाधा रहती है। या तो संतान होगी नहीं, या अगर ये महिला है तो इसको मिसकैरेज बहुत ज़्यादा होंगे, इसको ट्यूब्स में प्रॉब्लम होगी, अगर ये पुरुष है तो इसको फिर स्पर्म्स में प्रॉब्लम होगी। तो ये बृहस्पति चंद्रमा अगर खराब है और राहु पांचवें घर में बैठा है तो इसको संतान में प्रॉब्लम होगी। संतान होती ही नहीं है, होती है तो संतान बहुत दुख देती है। पिता को या ससुर को, अगर ये कोई लड़की की कुंडली में पांचवें घर में राहु है तो इसके पिता को या ससुर को बहुत ही दुख मिलता है। या तो पिता या ससुर इनकी अर्ली एज में डेथ हो चुकी हो, या फिर वो बहुत शराबी बन जाते हैं। अगर आप लड़की हैं, कोई लड़की है उसके पांचवें घर में राहु बैठा हुआ है और उसे देखो उसके पिता अगर शराब पीते हैं तो नेचुरल सी बात है उसका बृहस्पति चंद्र खराब है। इनके गुस्से बहुत आते हैं इस आदमी को। अगर राहु खराब हो जाए पांचवें घर में तो गुस्सा बहुत आएगा, ये सारे काम बिगाड़ देगा, इसके जितने काम बनने हैं सब बिगाड़ देगा। इवन क्या होगा कि बात करता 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 ईगो आ जाता है और अपने सारे काम खराब कर देता है। और अगर इसका सूर्य भी खराब हो जाए, देखो चंद्रमा खराब है तो उसकी बुद्धि में पर्दा रहेगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। बृहस्पति भी खराब है तो इसकी संतान में बाधा आएगी। और अगर सूर्य भी खराब है तो इस व्यक्ति को बदनामी मिलेगी। बदनामी कैसे? किसी लड़की का केस में फंस जाएगा, कहीं चोरी के केस में फंस जाएगा। समाज में इसको हमेशा हीन भावना से देखा जाएगा, सूर्य भी खराब हुआ तो। तो पांचवें घर के राहु को अच्छा होना बेहद जरूरी है, वरना ये संतान में, शिक्षा में और आपके खुद के सामाजिक स्तर पे हमेशा चोट करेगा, पुलिस केस कराएगा, कोर्ट कचहरी के मुकदमे में आपको फंसा देगा। तो पांचवें घर का राहु अगर आपकी किसी की है तो उसका अच्छा होना बेहद जरूरी है। आगे देखते हैं, केतु अगर ग्यारहवें घर में आ जाए तो क्या होगा। अब देखो केतु जो होता है दोस्तों, केतु भी अपना कोई पर्टिकुलर घर लेके नहीं चलता है, दोनों छाया ग्रह हैं, राहु भी और केतु भी। जिस घर में बैठेंगे उसके हिसाब से फल देंगे, क्योंकि ग्यारहवां घर शनि का है, ग्यारहवां घर शनि का है तो शनि जैसा होगा केतु वैसा फल देगा।
चंद्रमा पांचवें घर के हिसाब से जैसा होगा राहु वैसा फल देगा। ग्यारहवें घर का शनि जैसा होगा वैसा ही केतु फल देना शुरू कर। अगर शनि अच्छा है तो केतु अच्छा फल देगा, और अगर शनि खराब है तो केतु खराब फल देगा। इवन चूंकि इसका कारक बृहस्पति भी होता है तो बृहस्पति का अच्छा होना भी बहुत जरूरी है। और जिसकी कुंडली में ग्यारहवें घर में केतु है, उसका शनि भी अच्छा है, उसका बृहस्पति भी अच्छा है, ऐसी कुंडली सौ में से एक या दो परसेंट मिलेगी। इसलिए जब जब केतु ग्यारहवें घर में होता है तो 98 परसेंट चांसेस हैं केतु खराब ही फल देता है, ये कभी अच्छा फल नहीं देगा। लेकिन कोई कोई आप देखोगे कि जी मेरे ग्यारहवें घर में केतु, देखो मेरी तो ज़िंदगी बनती जा रही है, मैं तो जिस चीज़ में हाथ डालता हूँ पैसा ही पैसा मिलता चला जाता है, मैं सट्टे पर जुआ नंबर लगाता हूँ वही टीम जीत जाती है। ऐसा व्यक्ति का अगर ग्यारहवें घर में केतु है तो वो जहाँ पैसा फेंकता है वहाँ से पैसा उसका बन जाता है, इसका मतलब उसका बृहस्पति और शनि बहुत अच्छा है। लेकिन अगर जहाँ पैसा लगाता है वहीं पैसा डूबता है तो उसका ग्यारहवें घर का केतु है जो खराब है। तो केतु का अच्छा होना बहुत मुश्किल काम है ग्यारहवें घर में, और फिर भी अगर अच्छा है तो उसके फल देख लेते हैं। ऐसा व्यक्ति इतनी इनकम कमाता है कि जो इसने कभी सपने में नहीं सोची, इसके फैमिली वालों ने कभी अंदाजा नहीं लगाया कि जो चाहेगा वो मिलेगा। अगर ये चाहेगा मेरे को एक्टर बनना है तो एक्टर बनेगा, ये चाहेगा मुझे नेता बनना है नेता बनेगा। ऐसा व्यक्ति भाग्य का बहुत धनी है, हर चीज में इसको फायदा मिलता है क्योंकि लाभ भाव है, अच्छा है तो सब मिलेगा। चंद्रमा को अगर ये चंद्रमा को प्रभावित करेगा तो इससे बहुत पैसा कमाएगा। ये इतना पैसा कमाएगा कि इसको कभी पैसे की सोचना ही नहीं पड़ेगा। लाख, दो लाख, करोड़, दस करोड़, कोई लिमिट नहीं है इसका पैसा कमाना। कि पांचवें घर का राहु है, लिमिटलेस लेके जाता है। केतु लाभ दे रहा है, अच्छा है, तो पांचवें से आपको एनर्जी भी मिल रही है और उधर से लाभ मिल रहा है, तो इसको कोई रोकने वाला नहीं है। इसलिए ऐसी कुंडली एक या दो परसेंट। ऐसा व्यक्ति पैसा कमाएगा लेकिन इसको रिश्तेदारों से बड़ा दोष रहेगा, इसके रिश्तेदार हमेशा इसको प्रॉब्लम में डालेंगे। ये व्यक्ति का पैसा लेकर रिश्तेदार भाग जाते हैं, ये और कमा लेता है। ऐसे व्यक्ति को जो रिलेटिव होते हैं, ऐसे व्यक्ति अपने रिलेटिव्स को बहुत काम देंगे, ऐसी कंपनी क्रिएट करेंगे, ऐसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे कि अपने रिश्तेदारों को जॉब पे लगा लेंगे और वो रिश्तेदार उसके साथ फ्रॉड करना शुरू कर देंगे। ये व्यक्ति क्या करते हैं, हर चीज़ में अपना लाभ देखते हैं। ये ध्यान रखना, अगर आपके ग्यारहवें भाव में केतु है, चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है, ये व्यक्ति अपना लाभ जरूर देखे, चाहे अच्छा केतु चाहे बुरा केतु, ये बहुत सोच समझ के काम करेगा, अपना प्रॉफिट पहले देखेगा तब ये काम करता है। तो जब भी आप किसी व्यक्ति के साथ डील करने वाले हो और उसके ग्यारहवें घर में केतु हो, तो समझ लेना वो आदमी अपना ही प्रॉफिट देखेगा, आपका नहीं देखेगा। बड़ों से बहुत काम करता है, बहुत प्रेम करता है और बड़े लोग इसको मिलेंगे, बड़े बड़े लोगों से इसके संबंध बनेंगे, बड़े बड़े अधिकारियों से इसके संबंध बनेंगे। जिस जिले में जाएगा वहाँ के जिलाधिकारी इसको फ़ोन कर करके बुलाना शुरू कर, इस तरह का बंदा होता है। पर अगर राहु के साथ साथ ketu खराब हो जाए, या मान लीजिए राहु अच्छा है पर ketu खराब हो जाए ग्यारहवें घर का, तो राहु कितना भी अच्छा फल दे ketu खराब करेगा। कितनी भी एजुकेशन ले लीजिए, डिग्रीज ले लीजिए, इसको हर काम में फिर, पर डिग्रीज बहुत हैं, जॉब नहीं लग रही है, पढ़ता बहुत है, नंबर नहीं आते हैं, मेरिट में एक परसेंट डेढ़ परसेंट से रह जाता है, खराब ketu. ग्यारहवें घर का ketu सरकारी नौकरी नहीं लगने देगा, प्रॉपर्टी डीलिंग नहीं चलने देगा, जहां प्रॉफिट होना होता है प्रॉफिट होते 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 लॉस हो जाएगा, बनते बनते काम बिगड़ जाएगा। ज्योतिषियों से सलाह लेता रहेगा, पूरी उपाय उपाय सब करता रहेगा, पर उपाय करता है फल मिलता है, लेकिन जैसे ही वहां से कोई डीलिंग होनी होती है कोई ना कोई गड़बड़ हो जाती है। इसका ketu खराब होगा। रिश्तेदार जो होंगे, इसके भाई बंधु जो होंगे वो हानि करेंगे, भले ही ketu अच्छा हो ketu हो। ग्यारहवें घर का अगर किसी व्यक्ति का ketu है, चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है, ऐसे व्यक्ति को हमेशा अपने रिश्तेदारों से सावधान रहना चाहिए। इस व्यक्ति को कैश फ्लो कम हो जाएगा। कैश फ्लो क्या होता है कि पैसा की जो आवागमन होता है, अर्निंग जो आती है वो कम हो जाएगी, आएगा जाएगा आएगा जाएगा, इस पर बचेगा नहीं। ये हमेशा परेशान रहेगा क्योंकि लाभ नहीं हो रहा है, डिप्रेशन में चला जाएगा। ये डिप्रेशन को रिप्रेजेंट करेगा, आत्महत्या करने का इस व्यक्ति का मन करेगा। इतना मानसिक तनाव इसका बढ़ेगा कि इसका कुछ काम करने का मन नहीं, गलत फैसले लेगा और गलत फैसले या तो फैसले लेगा ही नहीं। ग्यारहवें घर का ketu अगर अच्छा है तो फटाफट फैसले लेगा, लेकिन अगर ग्यारहवें घर का ketu खराब है तो बंदा फैसले लेगा ही नहीं, और फैसले लेगा तो बहुत डरेगा कि लोगों से सलाह लेगा कि मैं क्या करूं, और सलाह इसे गलत मिलेगी और ये स्टेप्स गलत उठाएगा। ऐसे व्यक्ति को क्या करना चाहिए, अपने ketu को ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए। तो आपको अपनी कुंडली में ध्यान से देखना है कि राहु किधर है, ketu किधर है। अगर राहु पांचवें घर में है, ketu ग्यारहवें घर में है और आपको अच्छे फल मिल रहे हैं या बुरे फल मिल रहे हैं, तो इससे आप थोड़ा सा कैलकुलेट करके समझ सकते हैं। अपनी लाइफ को समझ लीजिएगा कि आपके बनते हुए काम बिगड़ रहे हैं तो ketu खराब है, ऐसे ही फटाफट काम बन जाते तो ketu है, अच्छा है, जरा सी सरदर्दी मत पालिए, खराब है तो कुंडली का विश्लेषण जरूर कराइए, हो सकता है रेमेडीज आपके काम आ जाए। कोई भी कुंडली का विश्लेषण आपको कराना है तो ये नंबर है हमारा, नंबर पर आप व्हाट्सएप कर दीजिए या डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं, तो यहाँ से हमारी टीम आपसे कोऑर्डिनेट कर लेगी और बहुत कम चार्जेस में हम लोग आपकी कुंडली को एनालाइज कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट वीडियो हम लेके आएंगे छठे भाव का राहु और बारहवें घर का ketu. तब तक के लिए नमस्कार।